हेलो गुड इवनिंग्स हैं कैसे हो आप सब सब बड़े होगे तो यार आज है हमारे जो डोगाउस बना रहा हूं न उस डोगाउस का न आज बनने का डे थ्री है तो मैं आपको डे वाई डे उसका प्रोग्रेस दिखाने वाला था मैं आपका दोस्त और बहुत सारे पैट का बेरेंस टेलोन आप सभी का पैट्स और बीएफफ चैनल पर स्वागत करता हूं तो वह प्रोसेस में न अभी आज तीसरे दिन का प्रोसेस कंप्लीट होने आया है तो वह प्रोसेस कितना पहुचा है वह मैं अभी आपको दिखाने वाला हूं तो चलो आपका ज्यादा आपको दिखा देता हूं कि अमारे जो डोग आउस बनने का प्रोसेस है कितना पहुचा है मिलते आगे वीडियो कि वह तो दोस्तो सबसे पहले आपको मेरे सभी डोग से मिलवाता हुआ चलता हूं यह अमारा कांचा है देखो कैसे मस्त आंती से बैठा है यह स्कूबी जो इसके बाद है फिर यह अमारी आइसी देख लीजिए कि यह मस्त गुम रही है और एक प्लेस है अमारी उसको है हमने उपर बांदा हुआ है क्योंकि यहां पर जगा कम आप देख सकते होगे दोस्तों यह यह जगा थी अपनी स्कूबी के लिए जहां का पूरा प्लास्टर निकल दिया है तो मैंने आगे की वीडियो में आपको दीखाया था यहां पर और एक बोक्स बना कि मेरे कांच्या को रखने वाला हुँमें तो यह जगा हो गई फिर यह जो खाली श्पेस आपको दीख रहीन है यहां से यहां से लेके यह तक यहां पर दो और बॉक्स आएंगे जिसमें हम रखेंगे आइसी और अमारी ब्लेसी को और आज के प्रोजेश में दोस्कों अंकल ने किया है यह वाला यहां का कोट जो है उसका भी सारा प्लास्टर निकल दिया यह देखो तो यह पूरा प्लास्टर निकल गया इसके उपर अभी टाइल्स लगने वाला है तो बस इतना प्रोसेस आज का हुआ है यह अभी यह इधर कोट तोड रहे देखेंगे और यहां पे भी सब जगा टाइल्स लग जाएगा और फिर यहां पे चार जो घर बनेगा ड वह बनने के बाद भी आपको दिखाओंगा बेली प्रोसेस आपको दिखाने का मैंने वादा किया है तो चलो आज के लिए इतना ही फिर आगे का व्लोग आपको दिखाते जाओंगा कल का प्रोग्रेस भी आपको दिखाओंगा यार यह फोटेज है दोस्तों नाइट के टा काम खतम हो गया आप देख पा रहे होगे कि ये पूरे मेरे कोट का प्लास्टर निकल चुगा है पूरा नवाला अभी मेरे को लगता है शायद कल इसके उपर नया प्लास्टर लगने का प्रोसेस चालू हो जाएगा तो वो भी मैं आपको दिखाते जाओंगा तो जुड़े रहे हैं दोस्तों और पूरा प्रोसेस तो दोस्तों देख लिया आप लोगने बस आज का प्रोसेस इतना ही कंप्लीट हो तो बिस्ते हैं कल के ब्लोग में कल के वीडियो में कल की प्रोसेस जो होगी वह भी आपको दिखा दूंगा और अगर आप लोग पूरा मेरा डोगा दोस्त बनना चाहते हैं या जो नए लोग ना डोग उसमें के प्रीट कर होब टो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लिए और जो पुराने विवज कर लिए तो चैनल को लाइक कर लिए तो मिलते आगे नए कॉम्टेंट के सानख तिल देन टाटा वाई बोई झाल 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 झाल